हेलो व्यूअर्स, मेरी चैनल हेरीनास Cooking Lab में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे
Gujarati fafda. Dussehra आने वाली है और दशहरा पे मेरे घर पे सुबह सुबह ही जलेबी और fafda आ जाते हैं। पर आपको ये जान के हैरानी होगी कि फाफड़े के लिए दशहरा के दिन अहमदाबाद में तो बहुत लंबी लाइन लगती है और उसमें भी अगर बहुत लेट हो गया तो मुश्किल से आपको फाफड़े मिलते हैं। ऐसे में अगर सोचिए कि एकदम परफेक्ट बाज़ार जैसे फाफड़े घर पे ही बना ले तो, और उसके साथ बेसन की चटनी और वो कच्चे पपीते का संभारा है वो भी बनाएंगे। तो चलिए काफ़ी सारी टिप्स, परफेक्ट मेज़रमेंट और परफेक्ट मेथड के साथ आज की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में वन थर्ड कप मेज़रमेंट के कप से नाप के पानी लेना है। वन थर्ड कप यानी हंड्रेड एम एल जितना पानी होगा। और इसमें तेल 25 ग्राम और चम्मच से नापा जाए तो बड़े तीन चम्मच जितना तेल लेना है। एक चम्मच जितना तेल बाकी रखेंगे बाद में यूज़ करने के लिए। ध्यान रखें सारे इंग्रेडिएंट्स नाप के हिसाब से ही लेने हैं। दो से तीन पिंच जितनी हींग ली है। छः ग्राम यानी कि छोटा जो चम्मच इस्तेमाल करते हैं वो आधा छोटा चम्मच नमक लेना है। और यहाँ पे papad khar का इस्तेमाल किया है। papad khar पाँच ग्राम यानी आधा चम्मच से थोड़ा सा कम लेंगे। अब इसमें ब्लेंडर घुमाना है। खास ध्यान रहे कि papad khar से ही फाफड़े का रिज़ल्ट अच्छा आएगा। फिर भी एक बार आपके पास papad khar नहीं है तो आप इसकी जगह पे baking soda इस्तेमाल कर लीजिए। इस तरीके से ब्लेंडर घुमाने के बाद ये जो हमारा मिश्रण है वो एकदम वाइट कलर का हो जाएगा। इससे हम आटा गूँथेंगे। ऐसी बहुत सारी फरसाण की रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट को चेक कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अब 250 ग्राम बेसन को छान लेना है। मेज़रमेंट के कप से नापे तो ढाई कप बेसन होगा। बेसन एकदम बारीक वाला लेना है। अब इसमें पाँच ग्राम और एक छोटा चम्मच जितनी ajwain इस तरीके से मसल के डालनी है दोनों हाथ से। ajwain से ही फाफड़े का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए ajwain को स्किप मत कीजिएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और जो पानी वाला मिश्रण तैयार किया है वो इसमें डाल देंगे। अब ये मिश्रण डाल के आटा गूँथ के तैयार करेंगे। यहाँ पे ख़ास ध्यान रहे कि इस मिश्रण को डाल के इसे अच्छे से आटे में मिक्स करने के बाद ज़रूरत लगे इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी और डालेंगे।
यहाँ पे पानी की क्वांटिटी आपके जो बेसन का क्वालिटी है उस पर भी डिपेंड है, इसलिए आगे मैं कंसिस्टेंसी आपको जैसी थिकनेस आटे की बताती हूँ उस हिसाब से आपको पानी डाल के आटा तैयार करना है। इस तरीके से हाथ में से चिपका हुआ आटा चम्मच या तो फिर बटर नाइफ की मदद से निकाल लेंगे और थोड़ा सा आटे को तेल से चिकना करके वापस से इस तरीके से सेट करेंगे गूँथ के। देखिए इस तरीके से आटा सेट हो जाए। अब इसे थोड़े से गीले कपड़े से इस तरीके से ढक देंगे और 15 से 20 मिनट रेस्ट देंगे। पपीते के संभारे के लिए कच्चा पपीता लेना है, उसके छिलके निकाल देने हैं और अंदर से सीड्स वाला हिस्सा भी निकाल देंगे और इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। जो बड़ी वाली साइड आती है ना, उससे कद्दूकस करेंगे। चलिए अब संभारा बनाते कैसे हैं वो देख लेते हैं। संभारे के लिए दो बड़े चम्मच तेल गरम रखेंगे, कोई भी कुकिंग ऑयल ले लेना है। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच mustard seeds यानी कि राई के दाने, एक चौथाई चम्मच हल्दी और एक चौथाई चम्मच हींग। राई के तड़कने पे तीन से चार हरी मिर्च ऐसी लंबी कट की हुई और थोड़े से मीठे नीम पत्ते डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ कच्चा पपीता, स्वाद अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच शुगर पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे मिक्स करते हुए इसे एक से दो मिनट के लिए ही पकाना है। इसमें जो कच्चापन रहता है उसी से ये संभारा फाफड़े के साथ बहुत टेस्टी लगता है, इसलिए एकदम ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। दो से तीन मिनट बाद इसमें एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे और इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फ्लेम बंद करके नीचे उतार लेंगे। तो चलिए संभारा तो तैयार हो गया। अब बना लेते हैं बेसन की कढ़ी। बेसन की कढ़ी बनाने के लिए जो बड़ा चम्मच आता है वो डेढ़ चम्मच मैंने बेसन लिया है। इसमें पहले थोड़ा सा पानी डाल के इसमें गठा नहीं रहे इस तरीके से थोड़ा सा पतला घोल बनाएंगे और फिर इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे। देखिए बनाने के बाद इतना पतला होना चाहिए बैटर। अब बेसन की कढ़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम रखना है। इसमें डालेंगे पहले की जैसे ही थोड़े से राई के दाने और एक चौथाई चम्मच हींग। यहाँ आप चाहे तो थोड़े से मेथी के दाने भी डाल सकते हैं। राई तड़क जाए इसके बाद इसमें दो से तीन चॉप की हुई हरी मिर्च और थोड़े से मीठे नीम पत्ते डालने हैं। अब इसमें डालेंगे दो पिंच जितनी हल्दी और हमने जो बेसन का घोल तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे।
अब इसमें स्वाद अनुसार नमक और डेढ़ बड़ा चम्मच शक्कर डालेंगे। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे हिलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए उबालना है। एक चम्मच नींबू का रस भी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और उबलने देंगे। देखिए, उबल जाने के बाद कढ़ी की थिकनेस इतनी होनी चाहिए, ये पड़ी पड़ी थोड़ी और भी गाढ़ी होगी। अब एक तरफ तेल स्लो फ्लेम पे गरम रख देंगे और दूसरी तरफ आटे को किचन प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा तेल लगा के इस तरीके से मसलना है। देखिए, अभी ये आटा खींचने पे तुरंत ही टूट जाएगा और हम जब मसलेंगे उसके बाद ये एकदम स्ट्रेची हो जाएगा। यानी कि मसलने के बाद आटा इतना स्ट्रेची होना चाहिए कि आप थोड़ा सा खींचे तो भी बीच में से तुरंत टूटे नहीं। देखिए, सात से आठ मिनट मसलने के बाद आप कलर देख सकते हैं कि पहले के मुकाबले कलर भी एकदम चेंज हो गया है। और देखिए, मैं आटा खींच के भी दिखाती हूँ कि कितना स्ट्रेची हो गया है और एकदम फ्लफ़ी और मुलायम हो गया है। इस तरीके से खींचने से देखिए पहले की तरह एकदम से नहीं टूट रहा है। इस तरीके का हमको मसल के आटा तैयार करना है। अब आटे में से इस तरीके के लोए तैयार करेंगे और लोए में से डेढ़ डेढ़ इंच के इस तरीके से कट लगा के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। एक पीस को हाथ में लेके इस तरीके से ओवल शेप देंगे, बाकी के लोहे को ढक के रख देना है। अब लकड़े का इस तरीके का बोर्ड लेंगे, इसके किनारे पे इस तरीके से ओवल शेप का लोया रखना है। थोड़ा इस तरीके से लंबा करके रखेंगे और हथेली का जो ये हिस्सा होता है उससे लोहे को इस तरीके से धीरे से आगे बढ़ाना है। अब एक पतला चाकू लेंगे, चाकू को जैसे वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरीके से रखना है और धीरे से इस तरीके से फाफड़े को इसमें निकालेंगे। चाकू को बिल्कुल भी खड़ा यानी कि क्रॉस नहीं रखना है, वरना fafda टूट सकता है। देखिए, बहुत ही आसान है, एकदम आसानी से इस तरीके से fafda निकल जाएगा। तेल एक तरफ मीडियम गरम होना चाहिए और मीडियम गरम तेल में इस तरीके से फाफड़े को डालना है। अगर तेल ज़्यादा गर्म हुआ तो फाफड़े या तो लाइट पिंक कलर के या तो फिर रेड कलर के हो जाएंगे, इसलिए एकदम स्लो फ्लेम पे धीमी आंच पे ही फाफड़े को हिलाते हुए फ्राई करना है। सच मानिए, फाफड़े बाज़ार जैसे बनाना बिल्कुल आसान है। आपको सिर्फ मेज़रमेंट का ही ध्यान रखना है और जो ट्रिक्स बताई है इसमें वीडियो में उसको फॉलो करना है। दो मिनट के बाद इस तरीके से फाफड़े को पलटा लेंगे और दूसरी तरफ भी फाफड़े को फ्राई होने देंगे। तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पे इस तरीके से फ्राई करने के बाद फाफड़े को एक किचन पेपर पे निकाल लेंगे।
सारे फाफड़े फ्राई हो जाए फिर फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें थोड़ी सी फीकी वाली मिर्च फ्राई कर लेंगे। हाँ, यहाँ पे ख़ास ध्यान रहे कि फ्राई करने से पहले मिर्च में एक कट लगा ले ताकि ये उछल के बाहर नहीं आए। बस 30 से 35 सेकंड के लिए इस तरीके से मिर्च को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो लीजिए, दशहरा के लिए घर पे बने हुए बाज़ार से भी सॉफ्ट ऐसे फाफड़े तैयार है। और ये फाफड़े थोड़ी सी हरी मिर्च, बेसन की कड़ी और कच्चे पपीते का संभारा, इसके साथ तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। अगर आप भी घर का शुद्ध खाना पसंद करते हैं तो एक बार इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर एक बार आपने ये संभारा, कड़ी और फाफड़े घर पे बना लिए तो मेरी गारंटी है कि कभी भी आप बाहर से लाना पसंद नहीं करेंगे।
आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में आपके ओपिनियन और इस रेसिपी से जुड़े हुए कोई भी सवाल हो वो बताइए और पूछिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और आगे शेयर कीजिए।